घायल शेर की साँसें उसकी दहाड़ से भी ज्यादा भयानक होती हैं।
लड़ाई में कौन पहले मारता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क इससे पड़ता है कि पहले कौन नीचे गिरा।
फिल्मों के फैंस के लिए आने वाला साल बड़ा ही एक्साइटिंग होने वाला है। जहां साउथ की फिल्म आने वाली है, वहीं उस साउथ की फिल्म में बॉलीवुड के दो बड़े स्टार्स जुड़ चुके हैं। तो कौन है आखिर वो बॉलीवुड के दो बड़े स्टार्स जिन्होंने टॉलीवुड में भी अपने कदम जमा लिए हैं और क्या खास बातें हैं आने वाली इस फिल्म की, तो आइए जानते हैं। Hello and welcome to Bollygrad Studios. मैं ज़ैनी शाहनवाज आप सभी का स्वागत करती हूँ इस वीडियो में, जहां आज हम बात करेंगे आने वाली फिल्म RRR के बारे में। तो दोस्तों, आप फिल्म का नाम सुनकर सोच रहे होंगे कि आखिर ये कैसा नाम है, फिल्म के नाम का मतलब क्या है, फिल्म के नाम की फुल फॉर्म क्या है। तो आप लोग प्लीज़ मायूस मत होइए, क्योंकि आपके इन सभी सवालों के जवाब लेकर मैं हाजिर हो चुकी हूँ। तो अब सबसे पहले बात करते हैं फिल्म के नाम में तीन आर की। तो दोस्तों, फिल्म के नाम में ये जो तीन आर हैं वो फिल्म के डायरेक्टर और फिल्म के लीड किरदारों के नाम के इनिशियल्स हैं, यानी कि director S S Rajamouli, lead किरदार रामचरण और Rama Rao. दोस्तों हाँ, रामचरण और Rama Rao साउथ के दो मेगा स्टार्स हैं। तो इन तीनों के नाम के पहले इनिशियल यानी आर को मिलाकर बनता है RRR. इसके अलावा मेकर्स ने हमें दिए हैं इस फिल्म के नाम के कई सारे एक्सपेंशंस, क्योंकि ये फिल्म रिलीज हो रही है कई सारी भाषाओं में, जिनमें से हिंदी भी एक है। तो दोस्तों, हिंदी भाषा में फिल्म का एक्सपेंशन होता है राइज, रोर एंड रिवोल्ट। जी हाँ, अब जहां आप इस फिल्म में साउथ के नाम सुन रहे हैं, साउथ के बड़े एक्टर्स के नाम सुन रहे हैं, वहीं फिल्म में जुड़े हैं बॉलीवुड के दो सुपरस्टार्स के नाम, और वो हैं Alia Bhatt और Ajay devgn. जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म में हमें Alia Bhatt नजर आएंगी सीता के किरदार में एक्टर रामचरण के ऑपोजिट। वहीं Ajay devgn फिल्म में नजर आएंगे एक एक्सटेंडेड कैमियो करते हुए। दोस्तों, ये फिल्म बड़ी ही स्पेशल है। इस फिल्म को डायरेक्ट करा है S. S. Rajamouli ने और उन्होंने कहा है कि ये फिल्म एक Telugu language period drama film है। इस फिल्म में freedom fighters की वो फाइट दिखाई जाएगी, वो जंग दिखाई जाएगी जब वो ब्रिटिशर्स के साथ और हैदराबाद के निज़ाम्स के साथ फ्रीडम के लिए लड़ रहे थे। इस फिल्म में हमें रामचरण Alluri Sitarama Raju के किरदार में नजर आएंगे, वहीं Rama Rao हमें इस फिल्म में नजर आएंगे Komaram Bheem के किरदार में।
आपको बता दूं कि ये फिल्म कोरोना वायरस के दौर में बनी है, तो इस फिल्म का बजट है 300 से 400 करोड़ रुपए, यानी कि मेकर्स से जितना हो पाया उन्होंने इतना पैसा इस फिल्म में लगा दिया। तो मैं आप सभी को बता दूं कि इस फिल्म की कहानी famous Spanish biopic the motorcycle diary से इंस्पायर होकर बनाई गई है। इस बात के बारे में खुद rajamouli ने एक इंटरव्यू में बताया था कि उन्हें वो फिल्म इतनी ज़्यादा पसंद आई थी कि उन्होंने उससे इंस्पायर होकर एक नई फिल्म बना डाली। और बात करी जाए इस फिल्म की घोषणा की, तो दोस्तों साल 2017 में बाहुबली के प्रमोशनल इवेंट के दौरान फिल्म के डायरेक्टर rajamouli ने इस फिल्म का जिक्र भी किया था। उन्होंने बताया था कि आने वाले साल में वो एंशिएंट इंडिया को और freedom fighters को दिखाने वाली एक फिल्म के साथ जल्द ही आएंगे। अब बात करी जाए फिल्म में होने वाले हॉलीवुड स्टार्स की, तो हमें फिल्म में Ray Stevenson और Alison Doody काफ़ी अहम किरदारों में नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, फिल्म में ब्रिटिशर्स के रोल में हमें ये दोनों दिखाई देने वाले हैं। अब बात आती है इस फिल्म की रिलीज डेट की, तो पहले इस फिल्म की रिलीज डेट जुलाई थी, लेकिन उसको बदलकर 31 अक्टूबर 2021 कर दिया गया। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि पहले ये फिल्म 30 जुलाई 2020 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन कोरोना वायरस के चलते सभी चीज़ों में रुकावट आ गई और इस फिल्म की रिलीज डेट आगे कर कर 13 अक्टूबर 2021 कर दी गई है। यानी कि फिल्म के रिलीज होने में ज़्यादा समय नहीं बचा है। तो आप लोग कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए हमारे चैनल Bollygrad Studios को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मैं ज़ैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदा।